तो लास्ट लेक्चर में हमने सॉल्यूशन चप्टर में थर्ड नंबर की कॉलिगेट्ट्व प्रॉपर्टी को डिसकस किया था जिसका नाम था डिप्रेशन इन फ्रेसिंग पॉइंट आज का हमारा टॉपिक है फॉर्थ नंबर की कॉलिगेट्व प्रॉपर्टिक डिप्रेशन जिसे हम पाई से रिप्रेजेंट करेंगे इस टॉपिक को अच्छे सा समझने के लिए इसके अंदर हम कुछ और छोटे शड़े टॉपिक डिसकस करेंगे वो टॉपिक क्या है उसको पहले देख लेते हैं फॉर्स टॉपिक हम डिसकस करने वाले हैं सेमी पर्मीयबल मेंब्रेन सेमी पर्मीयबल मेंब्रेन जिसे हम सौट में कहेंगे स्पी अम सेकेंड टॉपिक हम डिसकस करेंगे आस्मोसिस और थर्ड टॉपिक होगा reverse osmosis ठीक है तो osmotic pressure तो हम देखेंगे ही साथ में हम इन topics को भी देखेंगे जिससे हमारा concept अच्छे से clear हो तो अगर हम first topic की बात करें semi permeable membrane semi permeable membrane क्या है एक filter है जो अपने में से सिर्फ solvent के molecule को pass होने देता है so semi permeable membrane is a membrane which allowed to pass only solvent molecule अब ऐसे filter जो सिर्फ solvent के molecule को pass होने देते हैं इसके requirement हमें क्यों है अभी यह अभी एक diagram से हम समझते हैं और उसके concept को अच्छे तरीके से clear करते हैं तो चलिए इन सारे topic को समझने के लिए मैं यहाँ diagram सो करता हूं यह मैंने कंटेनर ले लिया इस कंटेनर के अंदर इस कंटेनर के थ्रू हम दो टाइप के liquid को separate करने वाले हैं अब ऐसे ही मुझे दो और diagram के requirement होगी तो उसमें अभी से ड्रॉख कर लेता हूं और इन कंटेनर में भी मैं semi permeable membrane इस तरह से set कर दिया यह है semi permeable membrane जिसे sort में हम SPM ही कहेंगे ठीक है तो SPM का nature क्या है allowed to pass only solvent molecule अब देखो first diagram से बात करना शुरू करते हैं यह हमने SPM ले लिया और इस SPM के थुरू हम हम दो टाइप के liquid को separate करेंगे एक side हम ले लेते हैं pure liquid यह हमने क्या किया एक pure और impure liquid को SPM के थुरू separate कर दिया देखो यहां पर यह pure solvent है pure solvent का concentration solution के comparison में थोड़ा सा कम होगा तो यह जो दिख रहा है reason semi permeable membrane के left side का जो solution है sorry left side का जो liquid है यह lower concentration reason वाला liquid है तो इस हम क्या बोल सकते हैं इस reason को हम कह सकते हैं lower concentration lower concentration reason अब मुझे इसको बार बार यूज करना पड़ेगा lower concentration reason तो इसलिए इसको मैं sort में लिक लेता हूं LCR ऐसा आपको किसी बुक में देखने को नहीं मिलेगा LCR लेकिन हम अपने समझने के लिए LCR लिख लिए अब देखो pure solvent का जो भी concentration होगा जब हम उसमें solute mix करको उसको इंप्योर कर देंगे तो उसका concentration obvious सी बात है high हो जाएगा तो यह जो solution है solution वाला तो reason है यह क्या होगा यह होगा higher concentration higher concentration reason अब इसे अगेन मैं short में क्या लिख दूँँगा hcr ठीक है तो अब मैं short में हर बार इसको क्या बोलूंगा LCR lower concentration reason और इसे क्या कहूंगा hcr higher concentration reason अब देखो जब हम semi permeable membrane के तुरू दो टाइप के liquid को separate करते हैं तो बीना कुछ किए अगर इस तरह से हम separate करते हैं बीना कुछ किए का मतलब अगर हम इसमें कहीं से भी अपने से force या pressure exert ना करे तो normal condition में होता क्या है pure solvent का concentration low होता है जिसकी वज़ा से इसके molecules के अंदर flow होने का nature इस solution के molecule के comparison में high होता है और होता क्या है इस pure solvent के molecules इस pure solvent के molecules इस solution की तरफ move करना सुरू कर देते हैं clear है इसमें जो pure solvent के molecule है इस low concentration region से इस high concentration region में move करना सुरू कर देते हैं और low concentration region से high concentration region में solvent के molecule का flow होना क्या कहलाएगा यही कहलाता है osmosis clear हुआ osmosis क्या है osmosis is the process of flowing of solvent molecule from low concentration region to high concentration region through the spm or you can say semi permeable membrane clear हुआ चलिए इसको मैं लिग देता हूँ यहां पे तो osmosis का प्रोसिसम को समाद आ गया osmosis osmosis क्या है the process of flowing of solvent molecule solvent molecules from low concentration region to high concentration region through spm is known as osmosis clear है तो osmosis process क्या है the process of flowing of solvent molecules from low concentration region to high concentration region through spm is known as osmosis या फिर आप बोल सकते हैं the process of flowing of solvent molecule from pure pure liquid to impure liquid is known as osmosis clear हुआ तो हमने अभी क्या क्या समझा अभी हमने first समझा semi permeable membrane जो एक filter होता है जो अपने में से सिर्फ solvent के molecule को पास होने देता है तो क्लियर है अब देखो अब यहां पर होगा क्या जब यहां से प्योर solvent से molecule impure solvent मतलब low concentration region से high concentration region की तरफ molecules flow होना सुरू होंगे तो अब यहां सी बात है इसका का level में थोड़ा सा इस तरह से हाई कर दिया अभी भी देखो अभी भी यह वही चीज है इस तरफ क्या है pure solvent है और इस तरफ क्या है solution है यह जो pure solvent है कि किस तरह का है यह है low concentration reason वाला है और यह कैसा है high concentration reason वाला है clear है अभी हमने देखा normal condition में low concentration reason से solvent के molecule high concentration reason की तरफ move किये अब move करने से इसका level बढ़ गया अब हम चाहते हैं कि यह जो process है रुक जाए हम इस flow को रोकना चाहते हैं तो इस flow को रोकने के लिए हम क्या करेंगे यहां पर एक external pressure apply करेंगे यह यहां पर external pressure apply करेंगे और इस pressure को इतना apply करेंगे कि यह जो process है रुक जाए ठीक है तो जब यह process रुक जाएगा मतलब इस तरह से यह जो flow है रुक जाएगा clear है तो हमने यहां पर जो pressure apply किया है जिस pressure की वज़ा से ये जो osmosis का process है ये जो solvent के molecule का flow होने का process है वो रुक गया इसी pressure को हम कहते हैं osmotic pressure जिसे हम pi से represent करेंगे clear बात तो osmotic pressure क्या है osmotic pressure is a pressure which apply to stop the osmosis process clear osmosis process को stop करने के लिए जिस pressure की requirement होती है ये जो pressure apply किया जाता है उसे हम कहते हैं osmotic pressure clear बात तो जब हम osmotic pressure apply किये तो solvent के molecule का flow रुक गया इसका मतलब osmosis process रुक गया clear हुआ तो अब यहाँ पे अच्छा देखो लिखने का काम हम बात में कर लेंगे लिखने के लिए आप चाहो तो description box में जा करके notes download कर लिजिए ताकि लिखने से हमारा समय बच जाएगा ठीक है तो चलिए हम समझने पे focus करते हैं अब हम चलते हैं आगे की तरह अब यह process रुक गया क्यों रुका क्योंकि हमने यहाँ पे प्रेसर अपलाई किया अब मैं इस प्रेसर को और increase कर दो इस प्रेसर को अगर और increase कर दो तो एक समय ऐसा आएगा जब इस solution में present solvent के molecule इस low concentration result की तरफ move करना सुरू कर जाएंगे ठीक है चलिए इसको समस्ते डियाग्राम से हम अब देखो हम क्या करेंगे जितना भी प्रेसर हम अपलाई कर रहे थे उससे अब हम कहीं ज्यादा प्रेसर अपलाई करेंगे मतलब अब जो प्रेसर होगा इसको मैं new pressure कहा देता हूँ P-dates और जो P-dates pressure होगा यह होगा higher than P और you can say Pi ठीक है तो अब जो हम नया प्रेसर अपलाई कर रहे हैं P-dates यह क्या होगा Pi से ज्यादा होगा Osmotic pressure से जब ज़़्यादा प्रेसर अपलाई करेंगे यहाँ पर लिदे हों हैं अब हम जो प्रेसर अपलाई करेंगे यह क्या है P-dates तो जब हम P-dates pressure अपलाई कर रहे हैं मतलब osmotic pressure से ज्यादा pressure apply कर रहे हैं तो अब होगा क्या यहां से molecule इधर flow होना शुरू हो जाएंगे कुछ इस तरह से यह देखो अब higher concentration region से जो molecules है lower concentration region में flow होने शुरू हो गए तो इस process को हम क्या कहेंगे reverse osmosis यह जो process क्या कहलाएगा यह process कहलाएगा reverse osmosis clear है osmosis के opposite process क्या कहलाएगा reverse osmosis और actual में यही जो process है हमारे filter में होता है हमारे filter में क्या होता है impure water हम feel करते हैं और उस impure water में से pure solvent को filter अगरके हमें देता है मतलब हम क्या पीते है pure solvent हम पीते है pure water तो वो करता क्या है हमारे water में घर में जो water आती है उसमें impurity होती है और उस impurity को क्या करता है यह osmotic pressure से ज्यादा pressure apply करता है filter और क्या करेगा वो जो है इससे pure water निकाल करके हम को देता है ठीक है तो चले फिर से समझते है reverse osmosis process क्या है reverse osmosis process is the process in which solvent molecule flow from high concentration reason to low concentration reason अभी भी यह क्या है अभी भी यह pure solvent है क्या है यह pure solvent है और यह क्या है solution है ठीक है यह pure solvent है इसका मतलब यह low concentration reason है और solution का मतलब यह high concentration reason है तो solvent के molecule का high concentration reason से semi permeable membrane के थूँ low concentration reason में flow होना क्या कहलाएगा reverse osmosis कहलाएगा और यह process कब possible है जब हम इस solution पे osmotic pressure से ज़्यादा pressure apply करेंगे clear है तो इस तरह से हमने all topic को clear कर लिया पहले हमने क्या देखा semi permeable membrane फिर हमने osmosis देखा फिर हमने osmotic pressure पढ़ा और फिर last हमने क्या देख लिया reverse osmosis देखा चलिए मैं short में फिर से revise करता हूँ एक बार semi permeable membrane क्या है यह filter है यह membrane है जो अपने में से सिर्फ solvent के molecule को पास होने देता है ठीक है अगर यह solvent के molecule के सांस सांस solute के molecule को पास होने देता तो क्या होता इस reverse osmosis process में यहां पर solute के molecule भी इधर आ जाते तो हमारा water तो filter ही नहीं हो पाता हमारे पास pure solvent मिलता ही नहीं इस लिए इस semi permeable membrane का यूज किया गया ताकि यह solvent के molecule मतलब pure solvent को हमें दे सके clear है चलिए second हमने क्या देखा second हमने देखा osmosis osmosis क्या है it is the process of flowing of solvent molecule from low concentration region to high concentration region through semi permeable membrane is known as osmosis ठीक है फिर हम देखा osmotic pressure osmotic pressure क्या है it is the pressure which stop osmosis or you can say it is the pressure which stop the osmosis process clear है next हमने देखा अच्छा इस osmotic pressure को हमने किस से represent किया इसे represent किया हमने pi से ठीक है अब देखो फिर हमने देखा reverse osmosis reverse osmosis क्या है जब हम इस solution के side में osmotic pressure से भी ज़्यादा pressure apply कर दे तो क्या होगा इस solution में present solvent के molecule solution से निकल करके pure solvent में आ जाएंगे और इस process को हम कहेंगे reverse osmosis या sort में इसी को हम कहते है RO ठीक तो आपके घर में जो RO लगा होता है उसका actual मतलब क्या है reverse osmosis तो इसे हम कैसे define करेंगे it is the process of flowing of solvent molecule from higher concentration region to lower concentration region through semi permeable membrane clear हुआ अब देखो अब हमारा जो अगला topic बनने वाला है इस osmotic pressure के तो हम कुछ calculation करने वाले हैं molar mass की study करने वाले हैं जो हमारे लिए numerical point of view से काफी important है तो आप इसको note कीजिए और download कर लीजिए notes कहां से description box में ठीक है लेकिन कब last है जब हम पूरा इस वीडियो को अच्छे से पढ़ लेंगे तब तो notes की कोई tension ने लेनी है चलिए इसको note कर लीजिए आप अब हम देखने वाले हैं कुछ calculation osmotic pressure पे based तो इसे हम अलग-अलग topic से देख सकते हैं इसे मैं कुछ topic define करता हूँ determination of determination of molar mass from osmotic pressure जिसे हम पाई से रिप्रेजेंट करेंगे या फिर इसे topic के अंदर हम देखने वाले हैं इसी को और करके हम लिख सकते हैं relation between osmotic pressure पाई एंड मोलारिटी जिससे हम capital M से रिप्रेजेंट करेंगे या फिर इसे topic को हम और क्या कह सकते हैं इसे topic को हम कह सकते हैं relation between osmotic pressure pi and concentration जिसे हम c से रिप्रेजेंट करेंगे ठीक है तो ये सारी चीज़े एक ही है चली समझने स्टार्ट करते हूं इसको समझने के लिए we know that we know that ideal gas equation हमको पता है ideal gas equation क्या होता है ideal gas equation होता है PV equal to nRT जहां P क्या होता है pressure V होता है volume, liter में n क्या होता है number of moles of solute और r क्या होता है universal gas constant और T होता है temperature in Kelvin यह सारी चीज़े हमको पता है class element में हम अच्छे सब पढ़ जो कहें इसको ठीक है, अब देखो इसे यहाँ पर जो pressure है यह pressure actual में क्या है osmotic pressure now P is equals to क्या है osmotic pressure जिसे हम pi से represent कर रहे है यहाँ पर clear है तो इस equation में हम क्या कर सकते है so P की जगर हम देख लेंगे pi और V और यह हो जाएगा nRT अब देखना यहाँ पर हम और क्या लिख सकते है यहाँ से हम pi equal to लिख सकते है n upon V R T इसे में equation number first कहा सकता हूँ clear है तो अब देखो एक चीज़ समझना यह जो n upon V है number of moles upon volume actual में क्या होता है molarity और actual में यही क्या होता है concentration तो इसे हम क्या लिख सकते है इसे हम लिख सकते है pi equal to MRT और number of moles of solute यानि कि amount of solute amount of solute upon amount of pure solution is nothing it is what concentration तो यहाँ पर मैं इसको C भी लिख सकते है CRT जाहे हम MRT बोले या CRT बोले बात एक ही है अब देखो इसके थूँ इसे मैं क्या बोल देता हूँ इसे मैं कहा देता हूँ equation number 2 अब इस equation number 2 के थूँ अगर हम देखे तो pi को हम M से relate कर सकते है और pi को concentration C से relate कर सकते है ठीक है तो from equation number 2 ठीक है from equation number 2 पहली चीज़ हम क्या लिख सकते है पहला चीज़ हम लिख सकते है pi is proportional to M लिख सकते है क्यों? r तो constant है और tb constant है r की value fix है r की value कभी मैं आगे बताने वालो हूँ आपको और t की value भी fix है जिस temperature पर हम बात करेंगे तो temperature fix हो जाएगा तो यहाँ पर pi कीस पर depend करेगा M पे और यहाँ पर pi कीस पर depend करेगा C पे तो यहाँ पर हम और क्या लिख सकते हैं और pi is proportional to C तो यह हमने दोनों ही topic यह दोनों topic एक साथ देख लिया molarity का osmotic pressure से कैसा relation होगा molarity से इसका relation directly proportional का होगा और molarity से concentration का भी relation कैसा है directly proportional का ठीक है बट हमें आगे पहुचना है कहाँ पे हमको आगे calculate करना है molar mass clear है तो molar mass calculate करने के लिए हम चलते हैं equation number first से तो देखो क्या करेंगे हम from equation number first from equation first क्या लिख सकते हैं हम इसको पाई इस इकोल स्टू पाई इस इकोल स्टू एन अपॉन वी आईटी तो यहां पर जो एन है actual में क्या है number of moles जिसे हम weight upon molar mass लिख सकते हैं तो यह हो जाएगा weight of solute into R into T upon यहां पर क्या हो जाएगा molar mass weight upon molar mass number of moles की वज़ा से और यहां पर क्या हो जाएगा volume और यह volume actual में होता किसमें है liter में तो इस तरह से हमें क्या मिल गया इस तरह से हमें मिल गया pi is equals to wrt upon mt into vl अगर हम यहां से molar mass की value calculate करना चाहते हैं तो इसे हम और क्या लिख सकते हैं और देखे यही पर आगी लिख लेता हमें और इसे हम क्या लिख सकते हैं mt equal to हो जाएगा wrt upon यह हो जाएगा pi into vl clear है तो अगर आपको osmotic pressure के terms में equation को रखना है तो आप इसको रख लीजिए और अगर आपको molar mass calculate करना है तो आप इसको रख लीजिए इस formula के तरू आपको अलग लग variety के question पूछे जाते हैं किसी question में हो सकता आपको osmotic pressure पूछ दिया जाए किसी question में हो सकता है solute का amount पूछ दिया जाए या किसी question में solute का molar mass पूछ दिया जाए तो यह सारी possibility है अब एक चीज और यह जो r क्या है r है universal gas constant जिसकी value आप पहले से जानते हैं class 11 से but मैं यहाँ पे revise करा देता हूँ तो r की value क्या होती है r की value pressure के अलग-अलग unit में अलग-अलग होती है तो देखिए क्या के use करते हैं हम लोग 0.0831 यह होगा bar liter mole inverse Kelvin inverse यह है first value 0.0831 कब जब pressure किसमें है बार में है अब देखो अगर हम इसको Pascal में कर दे या ATM में कर दे तो क्या होगा तो ATM में क्या होगा देखो ATM में इसकी value होगी 0.082 ATM liter mole inverse Kelvin inverse ठीक है यहाँ पर आप चोह हो तो 1 भी add कर सकते हो ठीक है तो बार में और ATM में सर्फ difference क्या है यहाँ पर 3 है और यहाँ पर 2 है अब कुछ-कुछ question में यह Pascal में भी use होता है तो पासकल का आपको concept पता होना चाहिए 1 bar equal to 10 to the power 5 पासकल ठीक है तो अगर हम यहाँ पर देखो sort meter में करता हूँ नीचे लिग देता हूँ है 1 bar equal to 10 to the power 5 पासकल होता है तो यहाँ पर अगर हम 10 to the power 5 का multiply कर दें तो क्या होजाएगा 0.831 डारेक्ट multiply करके लिखता हूँ है यह होजाएगा 8.31 into 10 to the power 3 और यह होजाएगा पासकल लिटर मोल इन्वर्स केल्विन इन्वर्स तो यह r के different different value है अलग-अलग unit में तो मैं आपको suggest करूँगा आप memorize कर लिजे किसको इस bar वाले को और इस unit वाले को और बाकी आपको यह relation तो पता होना ही चाहिए जिससे आप आसाने से calculate कर पाओ वैसे यह relation कई अलग-अलग जोग होजाएगा होता है तो आपको तो याद होना ही चाहिए वन बार इक्वल टू टू टेन तो पाओर फाइव पास्कल ठीक है तो इस तरह से हमने ऑस्मोर्टिक प्रेसर का calculation देख लिया ऑस्मोर्टिक प्रेसर के ठीक है अब हम 3 और important solution के terms को देखने वाले हैं उससे पहले आप इसको फटाक से नोट कर दीजिए कि अब हम ऑस्मोर्टिक प्रेसर के concept पे 3 important terms देखने वाले हैं फॉस्ट हम देखेंगे कि आईसो टोनिक कि सॉल्यूशन सेकंड हम देखेंगे हाइपर टोनिक सॉल्यूशन और थर्ड हम देखने वाले हैं हाइपो टोनिक सॉल्यूशन ठीक है इन तीनों को समझने के लिए हम एक एक्जाम्पल लेते हैं यह हमने ले लिया एक कंटेनर और इस कंटेनर के त्रू हम दो टाइप के सॉल्यूशन को सेपरेट कर लेते हैं और बीच में हम अपने समझने के लिए क्या लगा लेते हैं एक सेमी पर्मियेबल मेंब्रेंड है ठीक है यह हमने फिल कर लिया सॉल्यूशन वन और इसके अंदर हम फिल कर लिये सॉल्यूशन टू इसे मैं कहा देता हूं सॉल्यूशन ए और इसे हम क्या कह लेते हैं सॉल्यूशन बी ठीक है तो यह है ए और यह क्या है बी और इन दोनों को हमने सेपरेट कर लिया है किसके तुरू सेमी पर्मियेबल मेंब्रेंड के तुरू अच्छे समझेगा एक बार में आपको पूरा यह क्लियर हो जाएगा अब देखिए इस सॉल्यूशन के उपर अपलाई होने वाला ओस्मोटिक प्रेशर हमने एजूम कर लिया पाई ए और इस सॉल्यूशन पर अपलाई होने वाला ओस्मोटिक प्रेशर हमने एजूम कर लिया पाई भी हमको यह नहीं पता कि कौन से solution का concentration कम है या जादा है कुछ भी हमको नहीं पता हमको बस इतना पता है कि यह दो अलग-लग solution है इसका osmotic pressure pi A है और इसका osmotic pressure pi B है अब देखो condition समझेगा first condition first if pi A equal to pi B अगर दोनों solution का osmotic pressure equal है तो यह दोनों के दोनों solution क्या कर लाएंगे isotonic solution clear है यह क्या कर लाएंगे isotonic solution so isotonic solution are solution which have same osmotic pressure clear है ऐसे solution जिनका osmotic pressure same होता है उसे हम क्या कहेंगे isotonic solution बहुत important है दोनों का osmotic pressure equal हो गया इस concept के base पे आपको numerical भी solve करना होगा आगे इस पे numerical भी देखने को मिलते हैं और अच्छे-चे question frame होते हैं तो इसको mind में रखेगा isotonic solution का मतलब होता है दोनों solution का osmotic pressure equal है clear है अब देखो condition number two assume करते हैं condition number two में हमने assume कर लिया if pi A is greater than pi B ठीक है अब हमने assume कर लिया कि जो A वाला solution है इसका osmotic pressure B से ज़्यादा है तो जब दोनों के osmotic pressure में difference है तो जिसका osmotic pressure ज़्यादा है किसका ज़्यादा है A का ज़्यादा है न तो इस A को हम क्या कहेंगे इस A को हम कहेंगे hypertonic solution clear है जिस solution का osmotic pressure ज़्यादा है उसे हम कहेंगे hypertonic solution so hypertonic solution are those solution which have higher osmotic pressure or you can say more osmotic pressure as compared to other solution that is B अब B का जो osmotic pressure है ये क्या है कम है तो इस B को हम क्या कहेंगे इसे हम कहेंगे hypotonic क्या कहेंगे से हम hypotonic solution clear है तो hypotonic solution क्या है hypotonic solutions are those solution which have less osmotic pressure as compared to other solution clear है hypotonic solution का मतलब क्या है जिसका osmotic pressure क्या है more है और hypotonic का मतलब है जिसका osmotic pressure less है clear है अगर मैं third condition assume करू उल्टा कर दू वैसे आपको यहां से clear हो चुका है लेकिन फिर भी मैं एक third condition assume कर लेता हूँ condition number third if pi A is less than pi B ठीक है अब अब हमने zoom कर लिया कि जो B solution है इस B solution का osmotic pressure क्या हो गया high हो गया जादा हो गया तो अब क्या होगा यहां पर A जो है जिसका osmotic pressure कम हो चुका है क्या हो चुका है लेस हो चुका है इसे अब हम क्या कहेंगे इसे हम कहेंगे हाइपोटोनिक solution क्या कहेंगे इसे हम हाइपोटोनिक solution जिसका osmotic pressure कम है उसे हम कहेंगे हाइपोटोनिक solution और यह जो हमारे पास B solution है जिसका osmotic pressure more है जादा है इसे हम क्या कहेंगे इसे हम कहेंगे हाइपोटोनिक solution clear है तो इस तरह से हमने तीनों कंडिशन को समझ लिया हाइपोटोनिक, हाइपोटोनिक और आईसोटोनिक क्लियर है, आईसोटोनिक सॉल्यूशन क्या है, ऐसे सॉल्यूशन जिनका वेप, जिनका आस्मोटिक प्रेसर सेम होता है उसे हम कहेंगे आईसोटोनिक सॉल्यूशन हाइपर्टोनिक सॉल्यूशन क्या है ऐसे सॉल्यूशन जिसका उस्मोटिक प्रेशर दूसरे सॉल्यूशन के कंपेरिशन में जादा होता है और हाइपर्टोनिक सॉल्यूशन क्या है ऐसे सॉल्यूशन जिसका उस्मोटिक प्रेशर दूसरे solution के comparison में less होता है, कम होता है, clear है, तो ये तीनों concept आप याद रखिएगा, इस concept पे question भी पूछे जा सकते हैं, और especially isotonic पे तो numerical form होते ही होते हैं, तो isotonic condition का मतलब ध्यान में रखिएगा, जहां पर दोनों solution के osmotic pressure equal हो, तो इस तरह से हमने osmotic pressure के concept को completely finish कर लिया, और सा साथ ही four quality to property भी हमने finish कर लिये, अब अगर हम reduce syllabus के coding बात करें, तो हमारा सारा topic cover हो चुका है, अब हमको अच्छे अच्छे numerical solve करने हैं, तो सारे topic के हम numerical देखेंगे, और साथ में हम कुछ JEE और NEET के भी questions solve करेंगे, तो thank you, watch करने के लिए, चलिए आगे हम देखेंगे numerical,